आज की क्लास में हम लोग फ्रैक्शन की क्लास को देखेंगे। ये आपका घटना चक्र बुक से है और मैं टोटल एक एक क्वेश्चन बताऊंगा। अगर आपका भी एग्जाम railway GROUP D या फिर ntpc है तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूर पूरा वीडियो देखिए और क्वेश्चन देखिए कैसे स्मार्ट वे में बनाएंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, देख सकते हैं क्या कहता है कि वह कौन सी भिन्न है जिसे एक बटा दो में से घटाने पर शेष तीन बटा चार प्राप्त होता है। ये क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन में बहुत बच्चे क्या करते हैं, ऑप्शन से बनाते हैं। दूसरी गलती क्या करते हैं, जब भी वह भिन्न की बात करता है तो उसको वो समझता है बटे में होता है, यानी कि बटे का मतलब हो गया कि वो एक्स बटे वाई भिन्न समझता है, लेकिन ऐसा नहीं सोचना है, भिन्न हमारा एक्स हो सकता है। क्यों? क्वेश्चन में क्या बोला, वह कौन सी भिन्न है। वह कौन सी भिन्न का मतलब क्या हुआ कि ये हमारा भिन्न है क्योंकि इसके नीचे एक छिपा हुआ है, है कि नहीं ये भिन्न। तो x अगर हमारा भिन्न है तो कहता है कि भिन्न में से जिसे एक बटा दो में से, वह कौन सा भिन्न है जिसे एक बटा दो में से घटाने पर, हमको बोल रहा है एक बटा दो में से घटाने पर क्या प्राप्त होता है, तीन बटा चार प्राप्त होता है, बराबर तीन बटा चार। ठीक है, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ, तो क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा, एक बटा दो माइनस तीन बटा चार बराबर एक्स। ठीक है, और x बराबर क्या हो जाएगा, अब दो और चार का एलसीएम चार हो जाएगा, दो दूना चार तो दो एक कम दो, माइनस चार से चार को भाग एक तो तीन का तीन, तो देखो दो माइनस तीन तो क्या होगा, माइनस एक बटा चार आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया, आंसर ए नंबर होगा आपका। क्लियर है, तो पहला नंबर क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि पच्चीस बटा बारह और पंद्रह बटे आठ का अंतर क्या होगा। आसान क्वेश्चन है, अंतर का मतलब माइनस करना होता है। क्या है, पच्चीस बटे बारह लिख दो, अंतर का मतलब माइनस लिख दो, और पंद्रह बटे आठ लिख दो, फिफ्टीन बाई एट, और इसको एलसीएम ले लो पहले, पंद्रह और बारह और आठ का एलसीएम क्या होगा, चौबीस ले लो, बारह दूना चौबीस तो पच्चीस दूना पचास, माइनस आठ तिया चौबीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पाँच बटा चौबीस मेरा आंसर हो गया। क्लियर है, तो देख लो पाँच बटा चौबीस आपका ऑप्शन नंबर सी हो गया। तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा, ये सब क्वेश्चन आसान है, फिर भी चलो बताते हुए चलता हूँ। अगला क्वेश्चन तीन नंबर, अगला क्वेश्चन तीन नंबर कहता है कि एक सौ पाँच का दो बटा पाँच अड़तालीस के तीन बटे चार से कितना अधिक है। देखो कोमा दिया, उस कोमा पे भी ध्यान देना है। कहता है एक सौ पाँच का दो बटा पाँच, ठीक है, कितना होगा, पांच से घटा लो, पांच दूना दस, पांच का पांच, इक्कीस दूना बयालीस, ये बयालीस हो गया। आगे कहता है अड़तालीस के तीन बटा चार से फोर्टी एट गुना तीन बटा चार, बरचो अड़तालीस, चार का चार, चार दूना बारह तिया छत्तीस, ये छत्तीस हो गया। इससे ये कितना अधिक है, ये बोल रहा है से कितना अधिक है, इससे ये कितना अधिक है, तो माइनस कर दो ना, कितना अधिक है पता चलेगा। बारह में छह जाएगा छः, और यहाँ पर जाएगा तीन में तीन कट गया, यानी कि छः मेरा आंसर हो जाएगा। छः के नंबर है तो छः बी नंबर है। क्लियर है, नहीं समझे? 105 का दो बटा पाँच निकाले थे, इक्कीस आया, इक्कीस दूना बयालीस कर दिए, यानी कि पाँच से इसको कटा दिए, इक्कीस दूना बयालीस आ गया, और इसको फिर उसी तरह कटा के बारह तेरह छत्तीस आया। कितना अधिक है, अधिक की बात कर रहा है तो देख लो छह अधिक है उससे वो, ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि जीरो दशमलव तीन मीटर की कौन सी दशमलव भिन्न छह सेंटीमीटर होगी। क्वेश्चन आसान है, आपको मीटर में दिया है ना। एक बात बताओ, एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, एक सौ सेंटीमीटर होता है। दो मीटर बराबर कितना हो जाएगा, तो दो गुना एक सौ सेंटीमीटर होगा। तो ऑलरेडी अगर ये कॉन्सेप्ट आपके पास है तो हमको बोला है जीरो दशमलव तीन मीटर, तो देखो इसको अगर जीरो दशमलव तीन मीटर है तो हम इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे तो क्या करेंगे, जीरो दशमलव तीन गुना एक सौ, एक सौ है तो दशमलव उड़ेगा तो यहाँ जीरो जीरो कट जाएगा, तो क्या होगा, तीस सेंटीमीटर होगा। ये चीज आपको हम सिखाएं, लेकिन अगर आपको आता है तो जीरो दशमलव तीन मीटर है तो तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। आगे कहता है क्यों, आगे छह सेंटीमीटर की बात क्या, इसलिए हम इसको सेंटीमीटर में बदल दिए। कहता है जीरो दशमलव तीन मीटर की कौन सी दशमलव भिन्न, तो कहेंगे कौन सी, तो एक्स दशमलव भिन्न, एक्स एक दशमलव भिन्न मान लेते हैं इसको। अब बराबर कितना होगा, कहता है छह सेंटीमीटर का छह हो जाएगा, तो एक्स बराबर क्या होगा, छह बटा तीस, इसको कटा लो, छह पंचे तीस, एक बटा पांच आया, पांच से एक को भाग दे दो, क्या आएगा, जीरो दशमलव दो मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको भाग देने नहीं आता है तो पांच को एक से ऐसे भाग देना, दशमलव देना जीरो, पांच देना दस कट जाएगा आपका। ठीक है, जीरो दशमलव दो आंसर हो जाएगा, तो ये नंबर आंसर हो गया, है ना आसान। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फाइव नंबर। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे छोटी है। आपका ऑप्शन नंबर ए में बोला है तीन बटा पांच, बी नंबर में बोला है आपका पांच बटा छह, सी नंबर में आपका बोला है दो बटा तीन और डी नंबर में है आपका चार बटा पांच। और इसमें हमको क्या निकालना है, सबसे छोटी भिन्न निकालना है। तो छोटी छोटी भिन्न क्या करता है स्टूडेंट, इसको भाग देख देख के निकालता है। आपको भाग नहीं सीखना है यहाँ पे, यहाँ पे क्या सीखना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से बनाना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कैसे बनाएंगे, देखो ए का तीन बटा पाँच है ना, हम इसका तुलना इसके साथ करेंगे। और तुलना कैसे करेंगे, तो तीन बटा पाँच इधर देखो हम इधर रफ में कर रहे हैं और बराबर पाँच बटा छः लिख देना, और इसका गुना इसके साथ करके ऊपर लिखना, छह तिया कितना होगा, चौथी अठारह, और इसको इसके गुना कर देना, पचास पच्चीस। वो हमको कहाँ जाना है, क्या खोजना है, छोटी भी नहीं जाना है, तो छोटी अठारह है ना, ये बड़ी है, इसको पाँच बटा छः से हमको कोई मतलब नहीं है। जब इन दोनों का तुलना किए तो हमको छोटी ये मिला, तो इससे मतलब नहीं हुआ, हमको छोटी ये लेना है। ठीक है, दो में जब तुलना किए, फिर इसी तीन बटा पाँच से, इसी तीन बटा पाँच से तुलना करेंगे दो बटा तीन से, बराबर होगा दो बटा तीन, गुना करेंगे तीन तिया नौ, पाँच दूना दस, कौन छोटी मिला, नौ छोटी मिला, ये दो बटा तीन काट दो इसको। ठीक है, इससे भी मतलब नहीं रखा। अब ये छोटी से इस इससे कंपेयर करते हैं, यानी कि तीन बटा पाँच बराबर हो जाएगा चार बटा पाँच, इससे तुलना करो पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, तो छोटी कौन हुआ पंद्रह, यानी कि ये मेरा आंसर होगा, ये नहीं होगा। क्लियर है। अब देखो अगर ये हम रफ में किए, अगर आप इसको माइंड से भी करोगे तो भी जल्दी बना सकते हो, कैसे तो वो समझो।
जब आप दो ऑप्शन पे ध्यान देंगे इन दोनों पे, तो ऐसे करना छः तिया अठारह पचास पच्चीस पच्चीस यहाँ हुआ ये काट देना। अब यहाँ पे आ जाना, हल्का सा यहाँ लिख सकते हो अगर आप लिख सकते हो तो रफ में, तो पाँच दूना दस, तीन तिया नौ, कौन आया मेरा दस, यानी कि नौ वाला आ गया, तीन बटा पाँच आएगा, इसको कट कर देना। अब इससे तुलना कर लेना, यहीं पे पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा यहाँ, अब पाँच चौक बीस हो जाएगा, और पंद्रह छोटा तीन बटा पाँच छोटा हो जाएगा, ठीक है। इतना फास्ट आपको सोचना है, बहुत आसान क्वेश्चन है, और देख सकते हैं कितने बार एग्जाम में ये पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आता है कि तीन पूर्णांक दस बटा ग्यारह प्लस पांच पूर्णांक सात बटा पंद्रह माइनस दो पूर्णांक नौ बटा बाईस प्लस माइनस चार पूर्णांक नौ बटा दस का मान क्या है। तो आसान क्वेश्चन होता है ये, आपको कैलकुलेशन में नहीं फंसना है, इसके लिए आपको ये दिमाग लगाना है। तीन पूर्णांक दस बटा ग्यारह दिया हुआ है, प्लस दिया हुआ है पाँच पूर्णांक सात बटा पंद्रह दिया हुआ है, फिर आपका दिया है माइनस दो पूर्णांक नौ बटा बाईस, और फिर आपका माइनस दिया हुआ है नौ चार पूर्णांक नौ बटा दस, ठीक है। यही क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप कैसे बनाओगे, सिंपल सा है, आपको ये सोचना है सबसे पहले जो यानी किनारे वाला यानी कि इधर जो लिखा हुआ है ना ये साइड वाला, इसका सॉल्व कर लो, और जैसा प्लस माइनस में है वैसा सॉल्व करो। देखो तीन और पाँच जो जोड़ दो क्या होगा, आठ में दो जाएगा, छः बचेगा, छः में चार जाएगा, दो बचेगा, यानी कि दो पूर्णांक में मेरा आंसर आएगा, ठीक है। अब पूर्णांक जब भी रहे, अगर कोई बोले चार पूर्णांक पाँच बटा तीन और इसको अगर हम बोले चार प्लस तीन बटा पाँच बटा तीन, सॉरी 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 यहाँ पे गलती हुआ, चार पूर्णांक अगर हम तीन बटा पाँच को इस तरह लिखे चार प्लस तीन बटा पाँच, तो कोई गलत नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब हम यहाँ पे प्लस लगा सकते हैं, ठीक, यानी कि ये वाले टर्म का सॉल्व किया, इसको इसको और इसको इसको कर दिए। अब देखो ग्यारह वाला का संबंध बाईस के साथ हो रहा है क्योंकि ग्यारह का गुना हो रहा है, और पंद्रह और दस का संबंध हो रहा है एक साथ क्योंकि पाँच का गुना हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ लिखते हैं। तो देखो क्या लिखेंगे, दस बटा ग्यारह, ठीक है, और माइनस है माइनस लिख देंगे नौ बट्टा बाईस। यहाँ पे ध्यान देने योग्य बातें हैं कि ये तीन पाँच दो इस सबका सॉल्व करके हम दो यहाँ प्लस में लगा चुके हैं, ठीक है। नहीं भी लगाएंगे तो इसको इधर रख सकते हैं, लेकिन प्लस में रखो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसको ब्रैकेट में लगा दो और जो बचा है फिर उसको लिख दो। अब क्या बच गया मेरा सात बटा पंद्रह, तो यहाँ पे आपका ऑलरेडी प्लस है, प्लस में लिखो सात बटा पंद्रह और माइनस हो जाएगा नौ बटा दस, ठीक है। इसको साफ कर देता हूँ। अब देखो ये रख लो, सॉल्व करो आंसर पाओ। दो प्लस ग्यारह और बाईस का एलसीएम होगा बाईस, ग्यारह दूना बाईस, दस दूना बीस, माइनस बाईस कम बाईस तो नौ एक नौ, और ये हो जाएगा आपका प्लस पंद्रह और दस का एलसीएम हो जाएगा तीस, पंद्रह दूना तीस, सात दूना चौदह, माइनस दस तिया तीस, नौ तिया सत्ताईस, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। अब इसको सॉल्व करो, देखो बीस में नौ आ जाएगा, क्या बचेगा ग्यारह, दो प्लस ग्यारह बटे बाईस, ये कट जाएगा ग्यारह दूना बाईस, एक बटा दो हो जाएगा प्लस, अब यहाँ पे चौदह और माइनस सत्ताईस कर लो तो क्या बचेगा, सात में चार जाएगा तीन बच जाएगा, और दो में एक जगह एक तेरह, अब माइनस तेरह हो जा रहा है बटे तीस हो रहा है, और प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस तीन हो जाएगा, यहाँ पे हम माइनस लगा दिए। अब क्या करो, दो बटा एक, यानी कि एक दो तीस का आप एलसीएम ले लो, क्या आ जाएगा एलसीएम तीस आ जाएगा। एक से तीस को भाग दो कितना होगा तीस, तो तीस दूना साठ हो जाएगा, फिर प्लस हो जाएगा दो से तीस को भाग पंद्रह, पंद्रह का पंद्रह हो जाएगा, माइनस तीस से तीस को भाग देंगे तो एक होगा तेरह हो जाएगा। साठ और पंद्रह को जोड़ो कितना होगा साठ, सत्तर पाँच पचहत्तर माइनस तेरह कर लो, पचहत्तर में तेरह घटेगा तो कितना होगा पाँच में तीन जगह दो, सात में एक जगह छः, बासठ बटा तीस बचेगा आपका। और भी कहीं कटने का था तो कटा सकते थे, लेकिन ऐसे चलो। अब क्या होगा तीस दूना साठ, दो पूर्णांक दो बटा तीस, इसको कटा लो पंद्रह बार में, ठीक है, तो दो पूर्णांक बटा पंद्रह आपका आंसर होगा, और दो पूर्णांक बटा पंद्रह आपका आंसर है, क्या नंबर में है तो बी नंबर में। क्लियर है। अब देखो इसको और शॉर्ट करते हैं, कैसे करोगे तो देखो कुछ नहीं है सवाल में, आप इसको ये सोचना है कि हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो सिंपल सी बात है, तीन पाँच आठ में दो जाएगा छः, छः में चार जाएगा दो, दो बच जाएगा ग्यारह और बाईस का एलसीएम यहाँ से इसके साथ संबंध जोड़ देना, क्या हो जाएगा एलसीएम बाईस हो जाएगा, प्लस में लिख देना बाईस, और ग्यारह दूना बाईस तो दस दूना बीस, कहीं पे लिख लेना इसको बीस ऐसे, ठीक है, और बाईस एक बाईस तो नौ का नौ, बीस में नौ घटा लेना, कितना बचेगा बताओ, बीस में नौ जाएगा तो ग्यारह, ठीक है, और इसको हटा लेते हैं। अब देखो सात बटा पंद्रह और नौ बटा दस का एलसीएम क्या होगा, ये प्लस है कहीं चिन्ह प्लस दे दो और इसका एलसीएम तीस ले लो, पंद्रह दूना तीस तो सात दूना चौदह, रफ में चौदह लिखना, दस तिया तीस तो तीन बार में नौ तिया सत्ताईस, चौदह में सत्ताईस को घटाओ क्या बचेगा, सात में चार रहेगा तीन, दो में एक जगह एक, तेरह बचेगा, यानी कि तेरह बटा तीस, और बड़े के साथ माइनस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस तीन बढ़ जाएगा माइनस, इसको माइनस कर देंगे, इसको हटा देंगे, ठीक है, इस तरह से आप रफ शीट में करोगे। और दो बाईस तीस का एलसीएम इसको घटा लो, ग्यारह दूना बाईस एक बटा दो, और इसका एलसीएम ले लेना, क्या हो जाएगा इसका एलसीएम तीस ले लेना, एक से तीस को भाग देना तीस होगा, तीस दूना साठ हो जाएगा, प्लस दो से तीस को भाग देना कितना बचेगा पंद्रह, पंद्रह का पंद्रह बचेगा, माइनस तीस से तीस को भाग देना एक तेरह हो जाएगा, साठ और पंद्रह कितना हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस सॉरी पचहत्तर, पचहत्तर हो जाएगा, और माइनस कर देना तेरह बटा दो, तो कितना बचेगा पाँच में तीन जगह दो बचेगा, सात में एक जगह छः, बासठ बटा तीस, तीस होगा। और इसको सॉल्व करना आंसर आएगा तीस दून, देखो इसको कटा भी सकते हो आप, पंद्रह दूना तीस और इकतीस दूना बासठ। अब देखो पंद्रह दूना तीस, इकतीस बत्तीस, पंद्रह पूर्णांक सॉरी पंद्रह दूना तीस, एक एक तीस, ठीक है, और बट्टा यहाँ हो जाएगा पंद्रह, दो पूर्णांक बटा पंद्रह आंसर हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे भी जल्दीबाजी में कर सकते हैं सॉल्व, आपको सॉल्व करने के लिए इतना फास्ट माइंड सोचना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेवन नंबर, क्वेश्चन नंबर सेवन। देखो आज थोड़ा मैं फास्ट बता रहा हूँ, हो सकता है आपको समझ में ना आए तो कमेंट करके जरूर बता देना कि समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है, और ये स्पीड आपके लिए ठीक है कि नहीं। सात नंबर सवाल, क्योंकि ये सब तो नॉर्मल क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन आप लोग से बनता होगा। सात बटा ग्यारह है और ग्यारह बटा सात का योग, तो प्लस कर दो, ग्यारह बटा सात का योग निकाल दो, तो देखो ग्यारह और सात का एलसीएम कितना होगा, सतहत्तर हो जाएगा। ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सात बार में सत्ते सत्ते उनचास, प्लस सात से भाग ग्यारह बार में ग्यारह ग्यारह इक्कीस एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस और उनचास को जोड़ो, नौ एक दस की जीरो से एक, चार दो छः एक सात और एक, एक सौ सत्तर बटा सतहत्तर आपका आंसर आ रहा है। देखो है एक सौ सत्तर बटा सतहत्तर, ये नंबर आंसर हो गया। ठीक है, चलिए सात नंबर बन गया, आठ नंबर देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ में कहता है कि निम्न में से एक विषम भिन्न को चुने। पंद्रह बटा बीस है, आसान क्वेश्चन है, आप बना लोगे। देखो क्या कहता है, पंद्रह बटा बीस, फिर आपका दिया है अड़तालीस बटा साठ, फिर आपको दिया है इक्कीस बटा अट्ठाईस, और फिर आपका दिया है पचहत्तर बटा एक सौ। ठीक है, आपको क्या करना है, इसको देखो कटने का ये किससे कट रहा है, पाँच दिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, सत्या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ। ध्यान से देखो तीन बटे चार है यहाँ, यहाँ भी तीन बटे चार, यहाँ भी तीन बटे चार, लेकिन ये चार बटा पाँच है, इसका मतलब ये मेरा अलग है। अड़तालीस बटा साठ आपका आंसर हो जाएगा, और अड़तालीस बटा साठ बी नंबर ऑप्शन है, वो भिन्न है सभी से। ठीक है, बस ये आपको क्या करना है, कटा के देख लेना है, जो आपको एक जैसा मिले वो अलग है, अपना एक समूह बना रहा है, जो यूनिक है वो अपने लग जाएगा, तो इसका तो चार बटा पाँच मान आ रहा है, वही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाइन नंबर। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि किसी भिन्न के अंश में पांच जोड़ा जाए तब उस भिन्न का मान एक होता है, यदि तथा यदि उसके हर में छह जोड़ा जाए तब उसका भिन्न का मान एक बटा दो होता है, वह भिन्न है। आपको इस तरह का क्वेश्चन बनाने के लिए क्या करना होगा, फॉलो करके देखो। अगर आप पहला ऑप्शन को फॉलो करते हैं यानी कि सोलह बटा इक्कीस में पांच जोड़ते हैं, कहाँ पे अंश में, तो सोलह और पांच होता है इक्कीस, और इक्कीस को इक्कीस से भाग देते हैं तो एक होता है। अगर बी नंबर ऑप्शन में ऐसा ना हो तो ए नंबर ही ऑप्शन हो जाएगा, सी डी अगर फॉलो इस चीज़ का बात को, यानी कि जो हम बता रहे हैं आपका वो बात का फॉलो ना करे तो। अगर हम पाँच को जोड़ते हैं बी नंबर का ऑप्शन में तो तेरह पाँच अठारह, अठारह अठारह कट जाता है, ये भी एक देता है। सी नंबर में आपका वही हो रहा है, अगर पाँच जोड़ते हो अंश में, अंश ऊपर होता है ना, तो ग्यारह में अगर पाँच जोड़ेंगे क्या होगा, सोलह, सोलह बटा सोलह एक ही आएगा, और अठारह पाँच तेईस होता है वो भी एक होगा। लेकिन दूसरा अगर बात का फॉलो करें कि अगर हम ए नंबर में कहता है कि सोलह बटा इक्कीस है और इसमें हमको क्या जोड़ना है, अगर छः जोड़ा जाए किसमें, हर में, ये हमारा हर है, अगर इसमें छः जोड़ते तो क्या होगा, सोलह बटा इक्कीस और छः सत्ताईस, और कहता है कि ये बचता है एक बटा दो होता है, क्या एक बटा दो आ सकता है? कभी नहीं आ सकता है, क्योंकि ये कटेगा ही नहीं, इसका मतलब ये नंबर मेरा आंसर नहीं होगा। क्लियर है। अब देखिए अगर हम बी नंबर ऑप्शन की बात करेंगे तो बी नंबर क्या ऑप्शन कहता है कि या कि तेरह बटा अठारह है, अगर तेरह बटा अठारह में अगर छः इसमें जोड़ देंगे तो क्या होगा, तेरह बटा आठ छः चौदह, चौबीस हो जाएगा। क्या ठीक है, कभी नहीं कटेगा ये, तेरह का टेबल में एक बटा दो नहीं होता, इसका मतलब ये भी आंसर मेरा नहीं होगा। ठीक है, उसी तरह अगर हम ग्यारह बटा सोलह की बात करें और इसमें छः जोड़ दें तो क्या होगा, ग्यारह बटा बाईस, और ये कटेगा, ग्यारह दूना बाईस बराबर एक बटा दो मेरा हो रहा है, यानी कि ये मेरा प्रूव्ड हो गया। इसका मतलब कितने नंबर आंसर होगा, सी नंबर होगा, ग्यारह बटा सोलह। और ये काम आप ना बिना पेन चलाए भी कर सकते हैं ऑप्शन से।
क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन टेन नंबर। ये क्वेश्चन नंबर टेन कहता है कि जब सात बटे आठ के तेरह बटा पंद्रहवें भाग में एक को जोड़ा जाता है तब उसका मान तेरह बटा सात का एनवा भाग होता है, तब एन का मान है। आसान क्वेश्चन है, आप क्या करना है इसको बनाने के लिए, देखो क्या कहता है, तेरह बटा सात का एनवा भाग होता है, कौन होता है? जब सात बटे आठ के, के मना गुना का मना गुना तेरह बटा पांचवें भाग में एक जोड़ा जाता है तो तेरह बटा सात का एनवा भाग होता है, यानी कि तेरह बटा सात का मना गुना एनवा भाग मना एन बराबर क्या होता है, सात बटे आठ का के की मना गुना हो जाएगा तेरह बटा पंद्रह, तेरह बटा पंद्रहवें भाग में एक जोड़ा था तेरह बटा पंद्रह प्लस वन, ठीक है। ये आपको इस स्ट्रक्चर को यानी किसी इक्वेशन को बनाना पड़ेगा आपको यहाँ पे। उसके बाद क्या करना है, इसको सॉल्व कर लेना। देखो तेरह बटा सात गुना एन बराबर तेरह सते इक्यानवे बटे पंद्रह अठे बीस एक सौ बीस प्लस वन, ठीक है। इसको एलसीएम ले लेना, तेरह बटा सात गुना एन बराबर यहाँ एक रख लो, एक सौ बीस और एक का एलसीएम हो जाएगा एक सौ बीस, और एक सौ बीस से एक सौ बीस को भाग तो एक बार में तो इक्यानवे एक इक्यानवे प्लस हो जाएगा, एक से एक सौ बीस को भाग देंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और इसको जोड़ लेना, यानी कि एन बराबर हो जाएगा एक सौ बीस और इक्यानवे को जोड़ दो, देखो नब्बे और बीस कितना होता है एक सौ दस और एक एक सौ एक, एक सौ ग्यारह हो जाएगा, यानी कि एक सौ दो सौ ग्यारह होगा बटे एक सौ बीस। और इसको क्या करना, तेरह बटे सात, ऑलरेडी देखो जब ये गुना में रहता है तो ये नीचे आ जाएगा, नीचे में आएगा तो जब उस पार जाएगा तो वो पलट जाएगा, सात बटा क्या हो जाएगा तेरह हो जाएगा, और इसको ये पलट के उधर आ जाएगा, ठीक है। और इसको गुना कर लेना, सात एक सात, सात एक सात, सात दूना चौदह और बटे तेरह गुना जीरो जीरो, तेरह दूना छब्बीस की छः हासिल दो, तेरह का तेरह चौदह पंद्रह सौ साठ, चौदह सौ सतहत्तर और पंद्रह सौ साठ आपका आंसर हो जाएगा। और आंसर कितने नंबर, सी नंबर आंसर है, ठीक है। तो ऐसे बनाया जाएगा इस क्वेश्चन को, दस नंबर आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं है, बस कैलकुलेशन थोड़ा बहुत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इलेवन नंबर। देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन का निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न सबसे बड़ा है? आठ बटा बड़ा भिन्न मानना है हमको, बड़ा भिन्न, देखो छोटा भिन्न जिस तरह निकालने सिखाए थे वैसे निकालेंगे इसको। नौ आठ बटा उन्नीस है ए नंबर, फिर बी नंबर आपका है नौ बटा बाईस, फिर सी नंबर आपका है दस बटा तेईस और डी नंबर में है आपका ग्यारह बटा चौबीस। क्या बोले थे, क्रॉस गुना से इसको सॉल्व किया जाएगा। देखो बाईस अठे कर लो तो इधर गुना करके लिखो, आठ दूना सोलह की छः से एक, आठ दूना सोलह एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर और उन्नीस नमा एक तुरियाल से एक सौ इकहत्तर। बड़ा कौन है, एक सौ छिहत्तर के एक सौ इकहत्तर, तो एक सौ छिहत्तर बड़ा है, इसको कट कर दो, ठीक है। अब क्या करो, आठ बटा आठ बटा उन्नीस से इसको यूज करो, आठ बटा उन्नीस यहाँ कर लो, उन्नीस सौ दंग नब्बे, एक सौ नब्बे हो जाएगा और इसको गुना कर लो, आठ तिया चौबीस की चार हासिल दो, आठ दूना सोलह, सत्रह अठारह, एक सौ चौरासी। बड़ा कौन है, यही है मेरा दस बटा तेईस बड़ा है, यानी कि ये अब हट जाएगा मेरा, ठीक है। अब क्या करो, इसके साथ तुलना करो, दस बटा तेईस के साथ तुलना करो, तेईस गुना ग्यारह कितना होगा, तीन, तीन दो पाँच और दो, दो सौ तिरपन हो जाएगा, और ये इधर गुना होगा दो सौ चालीस हो जाएगा। बड़ा कौन हो रहा है, दो सौ तिरपन, इनके ग्यारह बटा चौबीस मेरा आंसर हो जाएगा। ग्यारह बटा चौबीस कितना नंबर है, डी नंबर है, ठीक है। क्या किया, क्रॉस गुना किए, दो ऑप्शन को तुलना करना, जहां पर बड़ा माना जाए उसको लेना, जहां छोटा माना जाए ऊपर में उसको नहीं लेना, क्योंकि हमको बड़ी भिन्न में जाना है, बड़ा भिन्न में, ठीक है। तो इसका आंसर आपका डी नंबर हो जाएगा। क्लियर है। आप इसको ना माइंड से बना सकते हो, आप गुना करके थोड़ा बहुत पेन चलाना पड़ेगा रफ शीट में, बाकी आप आसानी से बना सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर। देखिए क्वेश्चन हमारा ट्वेल्व की बात करें तो ये भी बिल्कुल उसी तरह का क्वेश्चन है, थोड़ा सा यहाँ पे चेंज हुआ है, उसी तरह तो नहीं है। ये क्या कर रहा है, हमको कह रहा है कि एक बटा तीस दिया है प्लस एक बटा बयालीस दिया है, और फिर प्लस दिया हुआ है आपका एक बटा छप्पन, फिर प्लस दिया हुआ है एक बटा बहत्तर, एक बटा नब्बे, और फिर प्लस दिया है एक बटा एक सौ दस, ये दिया हुआ है। और एक पार्ट में और उधर बोला गया है, क्या बोला गया है कि प्लस दे के यहाँ पे बहुत सारी बातें लिखा है, इसको हम बाद में सॉल्व करेंगे, पहले इतना सिखा देता हूँ इसको कैसे करोगे। देखो अगर इस तरह की बात रहे तो आप इसको माइनस में सोचना और इसका लगातार गुना में सोचना, इससे क्या होता है कि हमारा कटता जाएगा और एक चीज बचेगा। देखो कैसे, अगर हम इसको इस तरह से लिखे one by five minus one by six तो कोई दिक्कत नहीं है, इसी चीज को हम दूसरे भाषा में लिख सकते हैं। पाँच और छः का देखो कैसे, अब वही चीज कैसे आएगा, देखो पाँच और छः का एलसीएम कितना होगा, तीस होगा, पाँच छः तीस तो छः का छः, और छः पंचे तीस तो माइनस, ठीक है, छः पंचे तीस तो पाँच का पाँच, छः में पाँच जगह क्या बचेगा, एक बटा तीस बचेगा। इसका मतलब एक बटा तीस को हम लिख सकते हैं one by five minus one by six, ठीक है। उसी तरह से इसको भी लिख सकते हैं, लगातार गुना में सोचना है बयालीस को one by six minus one by seven, ठीक है, और फिर प्लस होगा one by seven minus eight, ठीक है, सॉरी कहीं मिस्टेक हुआ, ओह देखो प्लस हो जाएगा one by six minus one by seven, ये लिखना है, ठीक है। फिर प्लस देना है और फिर लिखना है one by seven minus one by eight, ठीक है। फिर आपको प्लस देना है one by eight minus one by nine, ठीक है। और इसी तरह से देखो आठ नौ बहत्तर हो गया, नब्बे को क्या लिखेंगे, वन बाय नाइन प्लस में one by nine minus one by ten, ठीक है, यहां तक लिख लिए। उसके बाद एक सौ दस है तो क्या लिखेंगे, प्लस हो जाएगा यहाँ पे one by टेन और माइनस वन बाय इलेवन, ठीक है, ये हो गया। अब ध्यान से देखो कटने वाला कितना टर्म होगा, देखो ये और ये कट जाएगा, ये ये कट जाएगा, ये ये कट जाएगा, ये ये कट जाएगा और ये और ये कट जाएगा, क्या बचेगा मेरा one by five minus one by eleven. ये पाँच और ग्यारह के एलसीएम क्या होगा, पचपन होगा, पाँच से इसको भाग देना ग्यारह, ग्यारह ग्यारह माइनस ग्यारह पच्चीस पचपन तो पाँच हो जाएगा, ग्यारह में पाँच जाएगा छः बट्टे पचपन, यानी कि छः बट्टा पचपन मेरा एक तरफ का मान आया, ठीक है। अब हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको कटा भी सकते हो क्या, तीन से कटा लो, तीन तीन दूना छः, ठीक है, नहीं कटेगा ये, छः बटा पचपन रहने दो इसको, ठीक। अब वो टर्म जो लिखा हुआ है उसको सॉल्व करना होगा आपको, और उसको सॉल्व कैसे करेंगे तो उसको आपको सॉल्व करना होगा उसी विधि से, यानी कि थोड़ा सा वहाँ पे लॉजिक होगा समझने का। देखो फिर से समझ लो, वन बाय फाइव लिए और माइनस वन बाय इलेवन लिए, क्योंकि बीच के सारे टर्म कट गया। पाँच और ग्यारह के एलसीएम क्या होगा पचपन, पाँच से इसको भाग नहीं तो ग्यारह, ग्यारह का ग्यारह, ग्यारह से इसको पच्चीस तो पाँच का पाँच, ग्यारह पाँच जाएगा छः बटा पचपन। अब जो दूसरा टर्म बचा हुआ है जो ब्रैकेट में है उसका यूज कैसे करेंगे वो चीज़ को मैं सिखाता हूँ। तो हम इसको मिटाते हैं इतना क्योंकि जगह नहीं बचेगा, आपको पूरा चीज़ समझा नहीं पाएंगे। क्वेश्चन कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा है इसमें, लेकिन आपको सीखना पड़ेगा इस चीज़ को। देखो हम यहाँ पे एक चीज़ और बताते हैं, देखो ये चीज़ हम पढ़ा चुके हैं आपको सगीर अहमद बुक में, अगर वो आप देखना चाहते हैं ना तो आई बटन पे लिंक होगा, वहां से आप इसको समझ सकते हो कितना अच्छे से वहां बताया गया है। अगर हम इसको समझ सकते हैं कि अगर ये मेरा होता है one by five minus one by six और ये होता है मेरा one by ten minus one by eleven, और इतना तो पता चला कि सब सब कट जाता है और बचता है one by five minus one by eleven, और ये दोनों का एलसीएम लेते हैं तो क्या होता है पचपन होता है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं पचपन, और ग्यारह पाँच से भाग देंगे तो ग्यारह, एक ग्यारह ग्यारह, और ग्यारह पच्चीस पचपन तो पाँच, ग्यारह में पाँच छः, छः बट्टा पचपन मेरा यहाँ पे एक टर्म आया हुआ है। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे और कैसे करेंगे तो ध्यान से समझना। अब हमारा जो वो बीच वाला टर्म है ना, बीच वाला है एक पॉइंट एक इंटू दो इंटू चार दिया है, और फिर आपका दिया है प्लस दो इंटू चार इंटू आठ दिया है, फिर प्लस तीन इंटू छः इंटू बारह दिया सोन, और फिर बटा में दिया है आपका एक इंटू थ्री इंटू नाइन, और फिर plus two into six into eighteen plus three into nine into twenty seven, ठीक है, और सोन दिया है। अब इसको क्या करो, यहाँ पे देखो क्या आ रहा है इस इतना पार्ट में एलसीएम चार दूना आठ, इसमें भी चार दूना आठ है, ठीक है, और यहाँ पर जो होगा ना ये हमारा नौ गुना दो होगा तो नौ गुना दो और ये गुना तीन गुना दो होगा तो देखो नौ तिया सत्ताईस, तो इसमें भी सत्ताईस मेरा बन रहा है और इसमें भी सत्ताईस बन रहा है, और इसमें इसको चार गुना तीन अगर कर देंगे तो मेरा तो आठ आ रहा था एलसीएम, तो कहीं से आठ आना चाहिए, इसको दो गुना तीन कर देंगे, ठीक है, तो क्या होगा चार गुना आठ एलसीएम आ जाएगा, सॉरी कॉमन आ जाएगा, और तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस ऊपर रह जाएगा। तो इसका मतलब हम इसके लिए बोल सकते हैं कि कॉमन जो आएगा ना मेरा यहाँ पे आठ आ जाएगा, नीचे मेरा सत्ताईस आ जाएगा, ठीक है। और ये यहाँ पे पूरा आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, वन बाय वन, फिर प्लस यहाँ पे क्या बचा, चार दूना आठ कॉमन लिया तो आठ बटा, और यहाँ पे क्या लिया हम सत्ताईस ले चुके हैं, नौ या सत्ताईस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, अगर नौ या सत्ताईस लेंगे दो दूना चार दूना आठ ही बचेगा, और फिर प्लस, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा। फिर यहाँ पर हम अगर ले लिए हैं आठ, चार दूना आठ ले लिया तो क्या बचेगा, तीन तीन नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बचेगा। और फिर यहाँ पर भी हमारा क्या बचेगा, नौ तिया सत्ताईस कॉमन ले लिए हैं तो सत्ताईस बचेगा। तो इस तरह से ये चलता जाएगा, ठीक है। इसको जाने दो, ये आठ बटा सत्ताईस ले लो और इधर छः बटा पचपन का यूज कर दो, ठीक है, छः बटा पचपन का कर लो, ठीक है। और इसको आप सॉल्व करोगे, आपका जो आंसर आएगा इसमें इनमें से कोई नहीं आएगा, ठीक है। आप ये क्या करना, इसका एलसीएम लेना और पता कर लेना, आपको पता चल जाएगा कि इसका आंसर इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चन देखो है तो थोड़ा सा ये क्या कर दिया, ज़्यादा कैलकुलेशन कर दिया। और इस तरह के क्वेश्चन अगर लास्ट में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन में जान नहीं है, बस आपको सीखना पड़ेगा इस तरह के क्वेश्चन को बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए अगला देखते, अब यहीं तक रखते हैं, अगला क्वेश्चन जो होगा यहाँ से आगे बताएंगे, ठीक है। फिलहाल ये क्वेश्चन अधूरा रह गया, अधूरा का मतलब ये हुआ कि हम पूरा आपको बताए नहीं, लेकिन बनेगा तो ऐसे बनेगा, ठीक है। ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, सॉल्व करना बनेगा यही प्रोसेस से, ठीक है। तो चलिए अगला पार्ट देखने के लिए इसका आई बटन का भी प्रयोग करना, वहाँ से दे देंगे और डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे। Good bye. हाँ, अगर आप इसको मतलब चाहते हैं कि नहीं थोड़ा सा बता दे तो आपको ये भी अंदाजा लगाना है इस क्वेश्चन में कि इसका जो ऑप्शन है ना, ऑप्शन कहीं भी अगर देखो हम सत्ताईस और पचपन का अगर एलसीएम ले लेते हैं, इसको गुना करते तो क्या आता है, सात पच्चे पैंतीस की पाँच हासिल तीन, सात पच्चे पैंतीस और पाँच दूना दस, पैंतीस और दस कितना हो जाएगा हमारा पैंतालीस की पाँच हासिल कितना बचेगा चार, और पाँच दूना दस और चार चौदह, चौदह सौ पचपन मेरा एलसीएम आ रहा है और चौदह सौ पचपन किसी के नीचे ऑप्शन में नहीं है हमारा, तो इसका मतलब ये हम इसका जो ऑप्शन देंगे ना नन ऑफ दिस देंगे, इनमें से कोई नहीं, मतलब ये छोटा सा प्रोसेस यहाँ पे करने का होता है और ये चीज़ आपको सीखना पड़ेगा, यहाँ कुछ नहीं है। और ये सब चीज़ तो हम पहले भी पढ़ा चुके हैं आपको सगीर अहमद बुक में। चलिए तो फिर मिलते हैं अगला क्लास में, आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं। Good bye.